दो मुखी, तीन मुखी और ग्यारह मुखी, ये तीनों रुद्राक्ष अगर एक साथ गले में धारण किया जाए तो सुख और समृद्धि आपके घर में पैर पसारेगी, यानी सुख और समृद्धि का आगमन आपके घर में होगा। तो दो और तीन मुखी रुद्राक्ष तो सरलता से प्राप्त हो जाते हैं, लेकिन बात जब ग्यारह मुखी रुद्राक्ष की आएगी तो वहां पर थोड़ी समस्या हो सकती है। तो जांच और परख करके आप ये तीनों रुद्राक्ष खरीद लीजिए। सोमवार के दिन एक में गूंथ करके इनको अपने पास रख लीजिए। सोमवार के दिन इसकी विधिवत पूजा करिए। पहले गंगाजल से धो दीजिए, फिर दुग्ध और दही से पंचामृत से स्नान करा दीजिए, फिर साफ जल से धोकर के विधिवत पूजा करिए और भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के पहले भोलेनाथ को अर्पित कर दीजिए, भोलेनाथ को पहना दीजिए और वहीं पर बैठ करके भोलेनाथ के सम्मुख ही पंचाक्षर मंत्र नमः शिवाय का कम से कम ग्यारह माला जप करिए और ये अभिमंत्रित रुद्राक्ष अपने गले में धारण कर लीजिए। रुद्राक्ष के धारण कर लेने से जीवन काल में सुख समृद्धि का आगमन होने लगेगा।